Welcome friends Self Adhyan पर Photoshop Tutorial की थर्ड क्लास में आज हम अपने पिछले टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं जिसमें हमने सिलेक्शन करना देखा था। सबसे पहले कंट्रोल ओ से हम यहाँ पर या डबल क्लिक करते हुए स्क्रीन पर हम अपनी कोई इमेज यहाँ पर यूज़ करेंगे और उस पर हम प्रैक्टिकल वर्क करके देखेंगे। तो यहाँ से आप कोई सिलेक्शन ले सकते हैं, बहुत सारी फ़ोटोज़ आपके पास कलेक्शन होना चाहिए जिन पे आप वर्क करना चाहते हैं। तो यहाँ से हम कोई फ़ोटो ले लेते हैं और उस फ़ोटो पे हम प्रैक्टिकल अब और चला के देखेंगे। हमने पिछले वीडियो में रेक्टेंगल मार्क्यू टूल के बारे में देखा था। एक बार फिर से हम आज और चीज़ देखते हैं, इसमें थोड़ा एडवांस चीज़ें हम देखेंगे। आप देखेंगे मैंने यहाँ से सिलेक्शन करने के बाद ऊपर एक कमांड है फेदर की। इस फेदर को मैंने यहाँ से बढ़ा दिया है। फेदर का मतलब आपका जो चारों तरफ का जो सिलेक्शन है उसको वो थोड़ा स्मूथ कर देता है। प्रैक्टिकल देखेंगे तो अच्छे से आप समझ पाएंगे। मैं यहाँ से फेदर को अभी फ़िलहाल अगर मैं कंट्रोल जे करके देखता हूँ तो आप पहले जैसा देखेंगे जैसा हमने देखा था, लेकिन मैं इसको वापस से डिलीट कर देता हूँ। राइट क्लिक करके लेयर को डिलीट और एक बार फिर से सिलेक्शन करता हूँ और फेदर मैं यहाँ से अब दे देता हूँ 15 पॉइंट। तो मैं यहाँ से इंसर्ट कर देता हूँ 15 और एंटर प्रेस कर देता हूँ। एंटर प्रेस करने के बाद मैंने कंट्रोल जे प्रेस किया और मैंने नीचे वाले बैकग्राउंड लेयर की आइज़ को ऑफ कर दिया। आप देखेंगे यहाँ पर मेरा जो सिलेक्शन है वो अभी भी वैसा दिख रहा है क्योंकि मैंने दोबारा सिलेक्शन नहीं करा, पहले वाला सिलेक्शन था इस वजह से हमारा वो अप्लाई नहीं हो पाया। मैंने डिलीट यहाँ से कर दिया लेयर। एक बार फिर से सिलेक्शन कर रहे हैं। आप देखेंगे दूसरी बार जब मैंने सिलेक्शन किया तो चारों तरफ से कुछ आपका बाउंड्री जो है वो राउंड में हो गया है। तो फेदर क्योंकि पहले मैंने यहाँ से अप्लाई करने से पहले आ, दिया नहीं था इसलिए वो अप्लाई नहीं हो पाया था। और एक बार फिर से हम कंट्रोल जे प्रेस करते हैं और आइज़ को एक बार ऑफ करके देखते हैं। आप देखेंगे चारों तरफ से अब ये पहले से स्मूथ यहाँ पर शो हो रहा है। इसको वापस से मैं डिलीट कर देता हूँ। इसको क्लिक करते हुए लास्ट में आप देखेंगे रिसाइकल बिन की तरह जो आइकन होता है एक डस्टबिन टाइप का, उस पर आप इसे जाके छोड़ देंगे तो भी आपकी लेयर वहाँ से डिलीट हो जाएगी। हम अब सिलेक्शन कर देते हैं एलिप्टिकल टूल से और इसमें भी आप देखेंगे फेदर ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा। मैंने फिफ्टींथ यहाँ पे डाला तो अभी अप्लाई नहीं हुआ है, हमें इस सिलेक्शन को हटाना होगा। सिलेक्शन को हटाने के लिए कंट्रोल डी यानी कि डी सिलेक्ट आप कर सकते हैं और वापस से मैंने यहाँ पर सिलेक्शन दिया।
और सिलेक्शन कराने के बाद कंट्रोल जे प्रेस करते हुए मैंने आइज़ ऑफ की। ये देखेंगे आप पहले से स्मूथ यहाँ पर जैसे हमारा रेक्टेंगल में था, यहाँ से एलिप्टिकल में भी शो हो रहा है। तो फेदर का मतलब अगर आप कोई सिलेक्शन करते हैं और उस सिलेक्शन को आप थोड़ा स्मूथ दिखाना चाहते हैं तो आप वहाँ पर फेदर यूज़ कर सकते हैं। अब अगर मैं यहाँ पर कोई दूसरा यूज़ करता हूँ सिलेक्शन, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसमें फेदर ना आए, क्योंकि मैं एक बार फेदर डाल चुका हूँ, तो वो वहाँ पर आने वाले सभी इमेजेस के लिए एप्लीकेबल रहेगा। आपको अगर चाहिए कि आप सिर्फ पर्टिकुलर किसी सिलेक्शन पे फेदर दें, तो पहले तो मैं यहाँ से इसे ज़ीरो कर देता हूँ। अगर आप चाहते हैं कि भाई इसी सिलेक्शन पे मुझे फेदर डालना है और सभी पे नहीं डालना, तो आप राइट क्लिक करके सिलेक्शन की प्रॉपर्टी में से फेदर डाल सकते हैं। जैसे ही आप राइट क्लिक करेंगे आफ्टर सिलेक्शन, तो फेदर यहाँ पर आप इसी ऑप्शन पे अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ से डाल दिया है 25 और आप देखेंगे अब फेदर यहाँ पे डल चुका है। तो ऐसा आप कर सकते हैं। अगर आप किसी सिलेक्शन पे इंडिविजुअल यहाँ पर फेदर डालना चाहें तो राइट क्लिक करके उसे डाल सकते हैं। अब सपोज़ मुझे यहाँ से इस फेस के अलावा बाकी सारा व्यू करना है, तो आप क्या करिए, राइट क्लिक करते हुए सिलेक्ट इनवर्स पे क्लिक कर दीजिए और सिलेक्ट इनवर्स पे क्लिक करने के बाद कंट्रोल जे प्रेस कीजिए। आप देखेंगे यहाँ से कि आइज़ ऑफ करने के बाद सिर्फ आपको इसके अलावा बाकी का यहाँ पर इमेजेस व्यू हो रहा है। इनवर्स का मतलब जितना आपका सिलेक्शन है उसके विपरीत आपको शो होगा, उतना सिलेक्शन वाला शो नहीं होगा, उसके विपरीत जो भी आपका एरिया होगा वो आपको शो होगा। तो मैं अभी फ़िलहाल इन लेयर्स को यहाँ से हटा देता हूँ। इसी के अंदर सपोज़ मैंने ये सिलेक्शन बढ़ाया, लेकिन मुझे यहाँ से हेड वाले एरिया को भी सिलेक्ट करना है। तो फेदर मैंने एलिप्टिकल से तो हटा दिया था, यहाँ से भी मैं इसको ज़ीरो कर देता हूँ और कंट्रोल डी सिलेक्शन करने के बाद वापस से सिलेक्शन करता हूँ। अब आप यहाँ से इस हेड वाले एरिया को भी ऐड करना चाहते हैं। अब मैं जैसे ही ऊपर जाता हूँ तो नीचे वाला सिलेक्शन हट गया, नीचे वाला करता हूँ तो ऊपर वाला सिलेक्शन हट गया। तो आप क्या कीजिए, ऊपर वाले ऑप्शन में आपको यहाँ पर दिखाई देगा सेकंड नंबर पर ऐड टू सिलेक्शन। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे और फिर से एरिया लेंगे तो आप देखेंगे वो सिलेक्शन यहाँ पे जुड़ रहा है, नीचे की तरफ जुड़ रहा है। तो ऐड टू सिलेक्शन में आप एरिया बढ़ा सकते हैं। तो ये चीज़ आप ऊपर जो कमांड्स दी गई है उनके यूज़ से कर पाएंगे। न्यू सिलेक्शन चाहते हैं बिल्कुल नया, तो आप इस पर क्लिक कीजिए। आप सिलेक्शन में और सिलेक्शन जोड़ना चाहते हैं तो ऐड टू सिलेक्शन पे क्लिक कीजिए। नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है हमारा सब्ट्रैक्ट फ्रॉम सिलेक्शन। मुझे फेस फेस देखना है तो बाकी का सिलेक्शन मुझे यहाँ से हटाना है। तो आप जैसे जैसे सिलेक्ट करते रहेंगे वो यहाँ से सब्ट्रैक्ट होता रहेगा। तो जितना एरिया आप हटाएंगे सिलेक्शन से वो आप देखेंगे उतना एरिया वहाँ से सिलेक्शन से हट रहा है। तो आप सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, आप ऐड कर सकते हैं, या आप इंटरसेक्ट विद सिलेक्शन, यानी कि इस सिलेक्शन में आप जितना एरिया यहाँ से सिलेक्ट करेंगे उसका जो इंटरसेक्शन है सिर्फ वही एरिया छोड़ के बाकी का एरिया ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएगा। तो आप एक बार प्रैक्टिस करेंगे तो आप और अच्छे से इसको जान जाएंगे कि भाई कैसे इनका इस्तेमाल करना है, क्योंकि फर्स्ट टाइम में आपको थोड़ा-थोड़ा लगेगा कि ये कैसे सिलेक्शन हो रहा है, लेकिन आप जैसे ही इमेजेस पर यूज़ करेंगे और कंट्रोल जे से लेयर या कॉपी करके चेक करेंगे तो आपको ये सारी चीज़ें समझ आने लगेगी। तो होपफुली ये चारों चीज़ें आप समझ चुके हैं, इनका भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आप अगर देखें तो मैंने लास्ट कमांड जो चलाई थी वही यहाँ पर रह गया। अब मैं जैसे ही सिलेक्शन ले रहा हूँ तो सिलेक्शन यहाँ पर इस तरीके से अजीब अजीब सिलेक्शन हो रहा है। तो हम इनका शॉर्टकट की से भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब आप बार-बार यहाँ ना जाएं ऐड के लिए, सब्ट्रैक्ट के लिए, आप यहाँ से इनको शॉर्टकट कीज के साथ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर सिलेक्शन कर लिया है और मुझे और सिलेक्शन इसमें जोड़ना है तो आप कीबोर्ड से शिफ्ट बटन को प्रेस कीजिए। जैसे ही आप शिफ्ट बटन प्रेस करेंगे आप देखेंगे ऊपर से सिलेक्शन यहाँ पर चेंज हो चुका है और मैंने यहाँ सर इसको फिर ऐड कराने के लिए ऑप्शन यहाँ पर हमें दिख जाता है। आप देखेंगे शिफ्ट छोड़ते ही वापस वो उसी पोजीशन पर आ चुका है, यानी कि हमने नया सिलेक्शन अगर जोड़ना है तो हमने शिफ्ट प्रेस किया और शिफ्ट छोड़ते ही वो अपनी पोजीशन पर वापस आ गया। इसी तरीके से अगर मैं यहाँ से सब्ट्रैक्ट करना चाहता हूँ तो मैंने ऑल्ट की को प्रेस किया और जितना एरिया मैं सिलेक्ट करके हटाना चाहूँ, सब्ट्रैक्शन करना चाहूँ वो कर सकता हूँ। और जैसे ही मैंने ऑल्ट छोड़ा आप देखेंगे उसकी पोजीशन वापस वहीं आ गई है न्यू सिलेक्शन पर। तो आप इन कामों को यूज़ कर सकते हैं शॉर्टकट की के साथ। यहाँ से आप शिफ्ट की के साथ यूज़ कर सकते हैं ऐड टू सिलेक्शन को, ऑल्ट की के साथ यूज़ कर सकते हैं सब्ट्रैक्शन को, और अगर आपको इंटरसेक्शन यूज़ करना है तो दोनों आपको बटन प्रेस करने होंगे, ऑल्ट और शिफ्ट, तो आप इंटरसेक्शन उसका यहाँ पर सिलेक्ट कर पाएंगे। तो होपफुली आप इनको प्रैक्टिस करेंगे, प्रैक्टिस करने के बाद आप इन चीज़ों को अच्छे से जान जाएंगे। मैंने आपको आज फेदर बताया, सिलेक्शन के और टूल्स यहाँ पर बताए कि कैसे आप रेक्टेंगल या एलिप्टिकल सिलेक्शन ले सकते हैं। अब इसके अंदर आप देखेंगे आगे सिलेक्शन में स्टाइल ऑप्शन भी है।
आप अगर चाहते हैं कि आपके सिलेक्शन के अकॉर्डिंग ही आप करें, माउस के सिलेक्शन के अकॉर्डिंग, तो आप नॉर्मल रखिए। आप फिक्स रेशियो में चाहते हैं कि भाई वन विड्थ और वन हाइट, या अपने अकॉर्डिंग आप एडिट भी कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग जब आप सिलेक्ट करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट उतना ही सिलेक्शन होगा। आप देखेंगे माउस उतने ही एरिया में वन बाय वन से सिलेक्शन करा रहा है, तो फ्री फॉर्म में नहीं होगा, आपकी मर्जी जितना होगी उतना सिलेक्शन नहीं, वन बाय वन की फॉर्म में ही आप सिलेक्शन कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि यहाँ से फिक्स साइज ले लिया जाए पिक्सल्स के अकॉर्डिंग, तो आप वो भी कर सकते हैं। जैसे मैं 100 बाय 100 पिक्सल्स के अकॉर्डिंग सिलेक्शन चाहता हूँ तो उतना ही हिस्सा आप सिलेक्ट कर सकते हैं, सिर्फ उतना ही पिक्सल एरिया सिलेक्ट होगा। आप इसमें ऐड करा सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया शिफ्ट के साथ आप ऐड करा सकते हैं, लेकिन उतने ही एरिया में जितना एरिया आपने ऊपर सिलेक्शन में दिया है। तो फ्रीली आप वहाँ पे सिलेक्शन नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए आप यहाँ से स्टाइल को नॉर्मल ही रखिए कि आप जितना सिलेक्शन कराना चाहें फ्रीली उतना सिलेक्शन करा सकें। तो अगर आपके साथ यही सेम फिक्स साइज आ रहा है तो आप ध्यान रखें आपका स्टाइल वहाँ पर नॉर्मल रहना चाहिए। तो सिलेक्शन में हम ये सीख चुके हैं दोनों स्टार्टिंग के पॉइंट। अब आप देखेंगे सिंगल रो मार्क्यू टूल यहाँ पर है, सिंगल Colum Marquee tool यहाँ पर है। तो बैकग्राउंड बनाने के लिए आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे सपोज मुझे एक बैकग्राउंड में इमेज चाहिए और चाहता हूँ कि बैकग्राउंड थोड़ा ब्लर टाइप रहे, तो आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं कंट्रोल एन से एक साइज़ ले लेता हूँ, कोई भी साइज़ यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ मुझे एक बैकग्राउंड इमेज चाहिए ब्लर टाइप में। तो मैंने यहाँ से क्या किया कि मैंने सिंगल रो मार्क्यू टूल लेते हुए किसी भी लाइन पे यहाँ पे क्लिक कर दिया, कंट्रोल सी से कॉपी कर लिया और कंट्रोल we से यहाँ पर पेस्ट कर दिया। आप देखेंगे एक हल्की सी लाइन यहाँ पर दिख रही है। आप इसका सिलेक्शन कीजिए, साइज इसका चेंज कीजिए, कंट्रोल टी, कंट्रोल टी से रिसाइज आप कर सकते हैं और थोड़ा सा इसका आप साइज बढ़ाइए और यहाँ से इसको चेंज कीजिए। आप देखेंगे यहाँ पर वो हमें दिख रही है उसी टाइप में। कंट्रोल टी से आप इनका चारों तरफ का बाउंड्री बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। आप अगर इसका डुप्लीकेट चाहते हैं तो आप मूव टूल की हेल्प से पहले तो कीबोर्ड से ऑल्ट की को प्रेस कीजिए और इसको नीचे की तरफ ड्रैग कीजिए, तो आप देखेंगे इस तरीके का आप बाउंड्री टाइप सिलेक्शन लेके यूज़ कर सकते हैं। अब सपोज मुझे वर्टिकल भी चाहिए तो वर्टिकल के लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर लूँगा सिंगल Colum Marquee tool. जिस जगह पर मैं क्लिक करूँगा कंट्रोल सी से कॉपी कर लूँगा और यहाँ पर लेयर पर कंट्रोल we से मैं इसे पेस्ट कर दूंगा। कंट्रोल टी रिसाइज करने के लिए और इसको मैं यहाँ से रिसाइज कर देता हूँ, एंटर प्रेस कर देता हूँ एंड यहाँ से मार्क्यू मूव टूल को लेते हुए मैं कंट्रोल टी से यहाँ से इसको यूज़ कर सकता हूँ। ऑल्ट के साथ यहाँ मैं इसका इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो आपने देखा किस तरीके से हम इसको यूज़ कर सकते हैं और इसे रिवर्स भी कर सकते हैं। आप एंटर प्रेस कर दीजिए तो एंटर प्रेस करने से वो कमांड एक्सेप्ट हो जाएगी और ये हम इस तरीके से यहाँ पर वर्क कर सकते हैं। तो ये एक छोटा सा हमारा काम हम चाहें तो सिंगल रो मार्क्यू टूल या सिंगल कॉलम मार्क्यू टूल से करवा सकते हैं। तो अभी तक हम अपना मूव टूल, आर्ट बोर्ड टूल, अपने सिलेक्शन टूल के बारे में सीख चुके हैं। आने वाली वीडियोस में हम लेसो टूल, पॉलीगोनल और मैग्नेटिक लेसो टूल के बारे में भी जानेंगे और देखेंगे कि ये हमारा सिलेक्शन से क्या-क्या हमारा डिफरेंट है, क्योंकि आगे हमारा सिलेक्शंस के और भी थोड़े टूल्स अभी बाकी हैं और आप खुद से देखेंगे कि कौन सा सिलेक्शन टूल बेहतरीन है, किसका आपको यूज़ करना चाहिए अपने प्रैक्टिकल वर्क के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।